Dhaakad Khabar के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान।
Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
Dhaakad Khabar के न्यूज रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। court bulletin लेकर आपके सामने एक बार फिर से हाजिर हूं। नौ अहम खबरें देश भर के तमाम न्यायालयों से, तमाम कोर्ट से जुड़ी हुई आपके सामने रखने जा रहा हूं। चलते हैं सीधे बुलेटिन की तरफ। पहली खबर आपके सामने रख रहा हूं केरल के तिरुवनंतपुरम से, जो वहां की सीबीआई कोर्ट ने फैसला दिया है वो फैसला आपके लिए नज़ीर है। तेरह बरस ज़रूर लगे उस फैसले को आने में, लेकिन कहते हैं ना कि इंसाफ पाना इतना आसान नहीं है, खासकर भारत में। यहाँ इंसाफ पाने के लिए पीढ़ियाँ मर जाती हैं। पता चला दीवानी का मुकदमा हुआ, दादा मर गया, बाप मर गया, बेटा मुकदमा लड़ रहा है, ये तमाम चलते हैं, लेकिन इंसाफ मिलता ज़रूर है। कम से कम न्यायालय पे तो हम इस बारे में कह सकते हैं कि इंसाफ मिलता है। सरकारें बड़े इंसाफ ना देती हो, पुलिस बड़े इंसाफ ना देती हो, लेकिन न्यायालय में जाके ज़रूर इंसाफ मिलता है। क्या इंसाफ मिला है? एएसआई जीत कुमार और जो सिविल पुलिस ऑफिसर हैं एसवी श्री कुमार, उनको सजाए मौत सुनाई गई है, फांसी की सजा दी गई है और दोनों पर दो-दो लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि किस मामले में लगाया गया। तेरह बरस पहले 2005 में एक शख्स की तिरुवनंतपुरम की एक थाने के अंदर पुलिस हिरासत में मौत हो गई थी। उसके बाद इन पर आरोप लगा था कि इन्होंने सबूत मिटाए और पूरे मामले को दबाने छिपाने की कोशिश की। तेरह बरस तक ये मुकदमा चलता रहा। 26 साल का वो शख्स था। तेरह बरस ज़रूर लगी, लेकिन अभी दोनों के दोनों पुलिस वालों को सजाए मौत सुनाई है। सीबीआई अदालत ने दो-दो लाख का जुर्माना लगाया लगा है। अब आप देख लीजिए नज़ीर है कि नहीं है। अगर आप लोग भी कानून का ऐसे पालन करेंगे, आप देख लीजिए जेलों के अंदर जाके, चाहे तिहाड़ जेल चले जाइए, चाहे कहीं भी जेल चले जाइए, उस जेल में बहुत सारे पुलिस वाले भी सज़ा काटते मिलेंगे। लेकिन कानून का पालन अगर ढंग से कराया जाएगा ना, तो जो मंत्री मंत्री बने घूमते हैं ना, वो भी जेलों में सड़ते हुए नजर आएंगे। दूसरी खबर दिल्ली से आपके सामने रख रहा हूं, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की खबर है आपके सामने रख रहा हूं। भगवान ही नहीं चाहते हैं कि 10 साल से लेकर 50 साल तक की कोई भी महिला मंदिर में आए। भगवान जो अयप्पा स्वामी हैं वो खुद ब्रह्मचारी थे, ये कहना है एडवोकेट का। और एडवोकेट ने अपनी बात रखते हुए, जिनका नाम एडवोकेट का के परासन है, सुप्रीम कोर्ट में कहा है जो मामला पूरा चल रहा है मंदिर वाला, उस वाले मामले में उन्होंने अपना पक्ष रखा है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में कहा था कि सबरीमाला मंदिर जो है वो सार्वजनिक संपत्ति है, तो महिलाओं के वहां जाने पर नो एंट्री कैसे हो सकती है, उस पर सुनवाई चल रही है। तो उसी सुनवाई के दौरान इन्होंने अपनी ये बात रखी है कि भगवान ही नहीं चाहते 10 साल से 50 साल की महिलाएं मंदिर में आएं।
तीसरी खबर के लिए चलते हैं मद्रास हाई कोर्ट, जो तमिलनाडु से खबर हमारे पास आ रही है। तमिलनाडु सरकार ने बाकायदा एक हलफनामा देकर और एक वीडियो दिखाकर ये प्रूफ करने की कोशिश की है मद्रास हाई कोर्ट के सामने कि 1980 में जयललिता गर्भवती नहीं थी और ना ही अपने जीवन में वो कभी गर्भवती प्रेग्नेंट हुई हैं। क्यों ऐसा कह रही है और क्या ज़रूरत पड़ी है तमिलनाडु को ऐसा कहने की, तो आपको बता दें, एक महिला है जो पहुंची है मद्रास हाई कोर्ट, उसने कहा है कि मैं बेटी हूँ जयललिता की और 14 अगस्त 1980 को मेरा जन्म हुआ था और मेरी माँ का नाम जयललिता है, उन्होंने मुझे जन्म दिया था और मुझे बेटी होने के पूरे मेरे अधिकार चाहिए। जैसा कि मामला आपने देखा होगा एनडी तिवारी के मामले में आया था कि वो लड़का और उसकी माँ कहती थी कि मेरा बेटा एनडी तिवारी का बेटा है और मैं एनडी तिवारी की पत्नी और एनडी तिवारी नकारते नहीं, लेकिन जब मामला डीएनए पे पहुंचा तो वही एनडी तिवारी थे जिन्होंने कहा कि ठीक है मैं इसे अपना बेटा मान लेता हूँ। सेम उसी तरीके का ये मामला है, लेकिन अब तमिलनाडु सरकार यहाँ दावा कर रही है कोर्ट में कि वो कभी गर्भवती ही नहीं हुई थी। जो भी इसमें अपडेट होगा उसे लेकर हम आपके बीच आते रहेंगे। नज़र बनाए रखिएगा Dhaakad Khabar इस पूरे मामले पर। चार नंबर खबर दिल्ली से है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट से है, पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर से नहीं है, बाहर से है। सीजेआई दीपक मिश्रा जो है उनके हवाले से खबर आ रही है। उन्होंने कहा है देश की अदालतों में मूलभूत सुविधाओं का अभाव है। जो तमाम पूरे देश की अदालत है, निचले स्तर की जो इतनी भी अदालत है उनमें वादी ही नहीं, जजों और स्टाफ के लिए भी मूलभूत सुविधाएं नहीं है। वहाँ पर उनको तमाम चीज़ों की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जिसके चलते निचली अदालत में तीन करोड़ से ज़्यादा केस लंबित पड़े हुए हैं। सरकार बजट नहीं दे रही है, ना नई अदालतें बनाने के लिए, ना मूलभूत सुविधाएं बेहतर करने के लिए। ये कहाँ कहा है उन्होंने? विज्ञान भवन में एक प्रोग्राम का आयोजन किया गया जिसमें दिल्ली हाई कोर्ट की नई बिल्डिंग का उद्घाटन किया जाना था। उस प्रोग्राम में पहुंचे और उन्होंने वहां पर यह बात रखी। मज़े की बात देखिए कि इस मौके पर देश के जो कानून मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद, वो भी वहां मौजूद थे और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी मौजूद थे। उन्होंने भी खूब खिंचाई की केंद्र सरकार की कि कानून व्यवस्था में वो सुधार नहीं कर पा रही है, लेकिन तारीफ की उन्होंने कोर्ट की, न्यायालय की कि कम से कम न्यायालय से इस देश में लोगों को इंसाफ ज़रूर मिलता है। पांच नंबर खबर दिल्ली हाई कोर्ट से आपके सामने रख रहा हूं। टीम में जगह नहीं मिली तो दो महिला खिलाड़ी दिल्ली हाई कोर्ट पहुंची हैं और उन्होंने कहा है कि डायरेक्शन दे दिल्ली हाई कोर्ट भारतीय खेल प्राधिकरण को और कहे कि दोबारा से खिलाड़ियों का चयन किया जाए, क्योंकि हम एक अच्छी खिलाड़ी हैं और अगर हमारा चयन नहीं हो रहा है तो उससे भारतीय टीम को कल को दिक्कत होगी। 18 अगस्त से बता दें आपको 2 सितंबर तक इंडोनेशिया में होने वाली है एशियाड खेल। तो एशियाड खेल में खेलने वाली जानी थी और ये दोनों की दोनों ताइक्वांडो खिलाड़ी हैं। पता नहीं क्या होगा, कोर्ट ने वैसे नोटिस भेजकर जवाब तलब कर लिया है।
छह नंबर खबर सुप्रीम कोर्ट से आपके सामने रख देते हैं, बहुत महत्वपूर्ण खबर है। जिस तरह से रेप पीड़िता और तेजाब पीड़िता पीड़ित महिलाओं को मुआवजा दिया जाता है, जो मुआवजे का निर्धारण किया जाता है, ठीक उसी तरीके से अगर बच्चे भी रेप के पीड़ित हैं या तेजाब की घटनाओं के पीड़ित हैं, उनके साथ ऐसा कुछ हुआ है तो उनको भी उसी प्रकार मुआवजा दिया जाए। मुआवजा प्रक्रिया में उनको भी उसी तरीके से शामिल किया जाए। मुआवजा योजना 2018 में संशोधन करने का आदेश जारी किया है और तमाम सरकारों को कहा है कि वो इस विषय में जल्द से जल्द संशोधन कर लें। गैंगरेप पीड़ित महिला को पाँच से दस लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाना चाहिए, यानी कि मुआवजा बढ़ा दिया है पिछले के मुकाबले। रेप पीड़िता और अप्राकृतिक बलात्कार की शिकार पीड़िता को सात लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाना चाहिए। चेहरा बुरी तरह खराब हो जाने पर जो तेजाब पीड़िता है उसको सात से आठ लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाना चाहिए। ये तमाम डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को और प्रदेश सरकार को दी हैं। इंदिरा जयसिंह से कहा है कि आप वो, क्योंकि वो ही इस मामले की पूरी पैरवी कर रही हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उनसे कहा है कि आप भी एक मसौदा तैयार कीजिए ताकि सरकारें उस पर काम कर सकें। सात नंबर खबर आपके सामने सुप्रीम कोर्ट से है। नमाज के लिए मस्जिद ज़रूरी है या नहीं है, जगह चाहिए कि मस्जिद चाहिए, ये सुनवाई पूरी कर ली गई है और इसका फैसला सुरक्षित रख लिया गया है जो ये मामला चल रहा था। और इस फैसले पे डिसीज़न आने के बाद ही कहा है सुप्रीम कोर्ट ने कि सुब्रमण्यम स्वामी जो भाजपा के नेता हैं वो बार बार आते हैं और वो कहते हैं अयोध्या में हमें पूजा करने की इजाज़त दी जाए रामलला के यहाँ पर। हालांकि वहाँ हमेशा से पूजा होती आ रही है जब से वो मूर्तियाँ नस्ब की गई हैं उन्नीस सौ उनचास से, लेकिन वो कहते हैं जी इसको पूरा अधिकार के तौर पर हमें दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इस ये जो मामला सुना है हमने, इस पे जब फैसला आएगा उसके बाद आप अपनी पिटीशन लेके आइए। अब आपको बताते हैं ये मामला क्या है और सुनवाई क्या हुई है। उन्नीस सौ चौरानवे में इस्माइल फारूकी एक जजमेंट हुआ था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो मुस्लिम पक्ष है उसने जो अपने दस्तावेज़ अपनी दलीलें रखी हैं उसके आधार पे हम ये जजमेंट देते हैं कि नमाज़ पढ़ने के लिए जगह तो चाहिए, मस्जिद नहीं चाहिए। इस फैसले को चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में 24 बरस के बाद और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सुनवाई पूरी कर ली और उसमें दलीलें दी गई। जमीयत उलमा हिंद और मुस्लिम पक्ष द्वारा कहा गया कि देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुसलमानों के पैगंबर हैं उन्होंने कहा कि जो लोग मस्जिद में नहीं आते हैं नमाज़ पढ़ने और अगर अपने घर में नमाज़ पढ़ते हैं तो मेरा मन करता है कि उनके घरों में आग लगवा दूँ। दूसरे बताया गया कि घर पर नमाज़ पढ़ने के मुकाबले मस्जिद में सामूहिक नमाज़ पढ़ने के मुकाबले ज़्यादा सवाब मिलता है, ज़्यादा पुण्य मिलता है। बहुत सारी दलीलें दी हैं, सुनवाई पूरी कर ली है। बाबरी मस्जिद पर फैसला शुरू सुनवाई शुरू करने से पहले मिल्कियत वाले मामले पर मुस्लिम पक्षकारों ने कहा था कि सबसे पहले इस मामले पर सुनवाई कंप्लीट कर ली जाए।
आठ नंबर खबर सुप्रीम कोर्ट से आपके सामने है। क्या जनता का स्वास्थ्य सरकार के लिए कोई मायने नहीं रखता है? जनता के स्वास्थ्य की सरकार को कोई चिंता नहीं है। जो केंद्र सरकार खुद ही देश की हवा को दूषित करने में लगी हुई है, क्यों वो ऊर्जा यानी कि एनर्जी प्रोडक्शन के मामले में, एनर्जी ऊर्जा उत्सर्जन के मामले में जो नए उपकरण यूज़ किए जाने चाहिए उस तरीके के नए उपकरण क्यों यूज़ नहीं कर रही है, जबकि 2022 तक उसको ये कंप्लीट कर लेने थे। अभी भी वो हलफनामा देकर ऊर्जा मंत्रालय ये कह रहा है कि हमें थोड़ा और वक्त दिया जाए, इसमें वक्त लगेगा, जबकि हवा दूषित होने से लोगों का स्वास्थ्य है, देश के जनता का स्वास्थ्य जो है वो प्रभावित हो रहा है। जस्टिस मदन बी लोकुर और जस्टिस दीपक गुप्ता की बेंच ने ये टिप्पणी की है और लताड़ लगाई ऊर्जा मंत्रालय को कि क्या आपके लिए लोगों के स्वास्थ्य कोई मायने नहीं रखता। आपको बता दें, जितने भी एनर्जी प्रोडक्शन यानी कि ऊर्जा संयंत्र चल रहे हैं उनके अंदर जितनी भी मशीनरी यूज़ की जाती है और तमाम चीज़ें यूज़ की जाती हैं टेक्नोलॉजी की, उससे वायु प्रदूषण होता है, उसमें सुधार नहीं कर पा रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, कोयले से बिजली बना रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, ये तमाम चीज़ें उसमें शामिल हैं। नौ नंबर खबर, फिर से केरल चलते हैं। केरल हाई कोर्ट का फैसला है, प्यार करने वाले स्टूडेंट्स को नहीं निकाल सकता है कॉलेज। कॉलेज को कोई अधिकार नहीं है कि उनकी पर्सनल लाइफ में दखल दे, ये कहा है केरल हाई कोर्ट ने। हुआ क्या था कि केरल के अंदर एक कॉलेज ने सिर्फ इस बात पर लड़का लड़की को निकाल दिया कि वो दोनों आपस में प्यार करते हैं। उन्होंने कहा दोनों वयस्क हैं, 18 साल से उम्र की दोनों बड़े हैं और अगर वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, प्यार करते हैं, तो वो उनका निजी मामला है और निजी मामले में कॉलेज को कोई अख्तियार नहीं है कि वो दखल दे, इसलिए इन दोनों को वापस कॉलेज में लिया जाए। केरल के कोची में स्थित है ये कॉलेज जिसने फैसला दिया कि ये दोनों प्यार करते हैं और इनको कॉलेज से निकाल दिया जाए। तो ये थी कुल मिलाकर नौ खबरें जो भी कोर्ट बुलेटिन में आपको कैसी लगी कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। ऐसे फिर किसी सुलगते हुए उलझते हुए मुद्दों के साथ मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।